So hello everyone, welcome to Defence Study Point. दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 20 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि पिछले वर्षों में कई बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। इसलिए वीडियो को अंत तक देखना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर एक, भारत को राज्यों का संघ किस अनुच्छेद में कहा गया है? ऑप्शन है ए अनुच्छेद एक, बी अनुच्छेद दो, सी अनुच्छेद तीन, डी अनुच्छेद चार। सही जवाब है ऑप्शन ए अनुच्छेद एक में। क्वेश्चन नंबर दो, संविधान संशोधन की प्रक्रिया संविधान के किस भाग में वर्णित है? ऑप्शन है ए सोलहवें भाग, बी अठारहवें भाग, सी बीसवें भाग, डी पच्चीसवें भाग। सही जवाब है ऑप्शन सी बीसवें भाग में। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत का एक राष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद में कहा गया है? ऑप्शन है ए अनुच्छेद बावन, बी अनुच्छेद साठ, सी अनुच्छेद बासठ, डी अनुच्छेद पैंसठ। सही जवाब है ऑप्शन ए अनुच्छेद बावन में। क्वेश्चन नंबर चार, राज्यसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? ऑप्शन है ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी लोकसभा अध्यक्ष। सही जवाब है ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर पाँच, राज्यसभा का अधिवेशन कौन बुलाता है? ऑप्शन है ए प्रधानमंत्री, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी राष्ट्रपति, डी उपराष्ट्रपति। सही जवाब है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर छह, किन्नास्वामी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Tamil Nadu, B Andhra Pradesh, C Rajasthan, D Karnataka. सही जवाब है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर सात, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या होती है। ऑप्शन है ए बारह, बी पंद्रह, सी उन्नीस, डी पच्चीस। सही जवाब है ऑप्शन बी पंद्रह। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? ऑप्शन है A Vijay Lakshmi Pandit, B Annie Besant, C Indira Gandhi, D Sarojini Naidu. सही जवाब है option C Indira Gandhi. Question number नौ, अर्धगंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? ऑप्शन है ए ब्रह्मपुत्र नदी, बी कावेरी नदी, सी गोदावरी नदी, डी सतलुज नदी। सही जवाब है ऑप्शन बी कावेरी नदी।
क्वेश्चन नंबर दस, एफिल टॉवर किस देश में स्थित है? ऑप्शन है A France, B America, C London, D Japan. सही जवाब है option A France. Question number ग्यारह, केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन है ए लोकसभा, बी राज्यसभा, सी उपराष्ट्रपति, डी राष्ट्रपति। सही जवाब है ऑप्शन ए लोकसभा के प्रति। क्वेश्चन नंबर बारह, शांति निकेतन के संस्थापक कौन है? ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Subhash Chandra Bose, C Jawaharlal Nehru, D Rabindranath Tagore. सही जवाब है option D Rabindranath Tagore. Question number तेरह, हजार झीलों की भूमि किस देश को कहा जाता है? ऑप्शन है A Finland, B Thailand, C Bahrain, D Netherland. सही जवाब है ऑप्शन ए फिनलैंड को। क्वेश्चन नंबर चौदह, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल होता है? ऑप्शन है ए साठ वर्ष, बी बासठ वर्ष, सी पैंसठ वर्ष, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी पैंसठ वर्ष। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन है ए 1904, बी 1905, सी 1906, डी 1907। सही जवाब है ऑप्शन सी 1906 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सोलह, साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन है? ऑप्शन है A Mahadevi Verma, B Amrita Pritam, C Taslima Nasreen, D Subhadra Kumari Chauhan. सही जवाब है option B Amrita Pritam. Question number सत्रह, विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? ऑप्शन है ए हिंद महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी अटलांटिक महासागर, डी आर्कटिक महासागर। सही जवाब है ऑप्शन बी प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर अठारह, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? ऑप्शन है ए मुंबई, बी नई दिल्ली, सी कोलकाता, डी चेन्नई। सही जवाब है ऑप्शन सी कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है? ऑप्शन है A Karnataka, B Kerala, C Goa, D Sikkim. सही जवाब है ऑप्शन सी गोवा।
क्वेश्चन नंबर 20, पिछोला झील भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Rajasthan, B Maharashtra, C Tamil Nadu, D Andhra Pradesh. इसका उत्तर कमेंट में बताएं तथा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद।